नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, Bharat के S400 की मिसाइलों को रोकने के लिए पाकिस्तान अपने बेड़े में जे एफ़ सत्रह लड़ाकू विमान को शामिल कर रहा है और पाकिस्तान अपनी वायुसेना के बेड़े में अगले महीने 50 जे एफ़ सत्रह लड़ाकू विमान शामिल कर रहा है और इसके पीछे पाकिस्तान का मकसद है Bharat के S four hundred air defence system की मिसाइलों को बर्बाद करना। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, Bharat ने पाकिस्तान से लगी सीमा के पास air defence system S four hundred की तैनाती कर दी है और जिसके बाद से इमरान खान की सरकार काफ़ी डरी हुई है और पाकिस्तान की वायुसेना ने अपनी क्षमता बढ़ाने पर काम करना स्टार्ट भी कर दिया है। और बीते महीने कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया था कि पाकिस्तान की वायुसेना Bharat के राफेल विमानों का मुकाबला करने के लिए चीन से 25 जे टेन सी लड़ाकू विमान खरीदने का सोच रही है। और पाकिस्तान के गृह मंत्री शेख राशिद अहमद ने दिसंबर 2021 में एक कार्यक्रम में कहा था कि 23 मार्च को पाकिस्तान की परेड के दौरान होने वाले फ्लाई पास्ट में 25 जे टेन सी विमान हिस्सा भी लेंगे। और अब ऐसे में खबर निकल कर आई है कि पाकिस्तान की वायुसेना अपने पुराने बेड़े के स्थान पर अगले महीने 50 जे एफ़ सत्रह ब्लॉक थ्री थंडर लड़ाकू विमान को शामिल कर सकती है। और पाकिस्तानी विशेषज्ञों का मानना है कि इसके पीछे का उद्देश्य Bharat के एस फोर हंड्रेड सिस्टम के खिलाफ अपनी क्षमता को अपग्रेड करना है। वहीं जे एफ़ सत्रह विमानों को चीन और पाकिस्तान ने मिलकर बनाया है। वहीं रूस ने Bharat को S four hundred missile system के पहले बैच की डिलीवरी बीते साल नवंबर से करनी शुरू की थी और जिसके बाद इन्हें पंजाब में पाकिस्तान से लगी सीमा पर तैनात किया गया है और सतह से हवा में मार करने वाली इन मिसाइलों को अप्रैल तक चालू भी कर दिया जाएगा। और पिछली रिपोर्ट में कहा गया है कि S four hundred SAM battery राज्य में मौजूद I S F के पाँच बेस में से एक की तरफ़ रवाना की गई हैं, जबकि कुछ को एल ए सी के पास ले जाया गया है। यानी चीन और पाकिस्तान के खतरे को भांपते हुए यह missile सिस्टम तैनात भी किए जा रहे हैं। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि Bharat और चीन के बीच लद्दाख को लेकर करीब 22 महीनों से विवाद चल रहा है और जो कई राउंडों की बैठक होने के बाद भी खत्म होता नहीं दिख रहा। वहीं एस फोर हंड्रेड पाकिस्तान के किसी भी तरह के दुस्साहस का मुंहतोड़ जवाब दे सकता है और इसे दुनिया के सबसे शक्तिशाली डिफेंस सिस्टम में से एक माना जाता है। और ऐसा कहा जाता है कि यह रॉकेट, missile, क्रूज missile और यहाँ तक कि विमान जैसे विभिन्न हथियारों के खिलाफ भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावी है। और यही वजह है कि पाकिस्तान इससे इतना ज़्यादा डरा हुआ है। और ऐसी जानकारी है कि चीन ने भी सिंजियांग और तिब्बत में इन्हीं एस फोर हंड्रेड को तैनात किया है। हालाँकि चीन के पास जो एस फोर हंड्रेड मौजूद है, उसकी रेंज 300 किलोमीटर तक ही है। वहीं आपको बता दूँ जे एफ़ सत्रह ब्लॉक थ्री विमानों का नया वाला वर्जन है और ऐसा माना जाता है कि इसने दिसंबर 2019 में अपनी पहली उड़ान भरी थी और पिछले साल जे एफ़ सत्रह ब्लॉक थ्री को P L ten E A A M S ले जाते हुए भी देखा गया था, जिसे चीन अपनी सबसे उन्नत हवा से हवा में मार करने वाली missile भी कहता है। वहीं एक रिपोर्ट के मुताबिक इन विमानों में इमेजिंग इंफ्रारेड आधारित missile अप्रोच वार्निंग सिस्टम होगा और यह किसी भी दिशा से हमला कर सकता है और इसकी मिसाइलें लक्ष्य को भेदने के लिए गति और ट्रेजेक्टरी को भी बदल सकती हैं। और पाकिस्तान का मानना है कि जे एफ़ सत्रह ब्लॉक थ्री लड़ाकू विमान उन्नत सॉफ्टवेयर और रडार क्षमताओं से लैस है, जिनका इस्तेमाल s400 मिसाइलों के ट्रैकिंग सिस्टम को धोखा देने के लिए किया जा सकता है। तो आप सभी लोगों को बता दूं कि पाकिस्तान जितने सुहाने सपने देख रहा है वो उतने ही झूठे भी हो सकते हैं। मतलब ये है कि वो s400 सिस्टम को अगर जे एफ़ सत्रह के आगे कमजोर मान रहा है तो पाकिस्तान की ये सबसे बड़ी भूल है। केवल रूस ही नहीं बल्कि पश्चिमी सैन्य विशेषज्ञों ने भी ये दावा किया है कि s400 रेगुलर और स्टील्थ दोनों तरह के युद्धक विमानों का पता लगा सकता है। वहीं इसकी इंटरसेप्शन रेंज 400 किलोमीटर तक है और s400 सिस्टम 20 मील की दूरी पर F-35 स्टील्थ विमान का भी पता लगाने में सक्षम है। और अगर अमेरिका के दो सबसे उन्नत लड़ाकू विमान s400 रडार के लिए विजिबल हैं तो पाकिस्तान का जे एफ़ सत्रह भी इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। और ऐसे में जे एफ़ सत्रह को बेड़े में शामिल करने का उद्देश्य पाकिस्तान की जनता को खुश करना ज्यादा लगता है, न कि सेना की ताकत को बढ़ाना। अब आप लोगों का क्या कहना है कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर प्रेस करें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।